जहीं दोस्तों, फाइली एक्जाम को डेट अब आ गया है, पढ़ाई में आप सब लगे ही होंगे, तो बस अब पढ़ाई में लग जाईए, प्रीवेसर पेपर को अपना सब कुछ समझेगा, क्योंकि मेंस के पेपर में हमेशा लोचा तो नहीं होता है, पीटी के पेपर की तो प्रीवेसर पेपर के हिसाब से अपने तयारी को कीजेगा, जिस तरह के सब्जेक्ट और चैप्टर उसने चूज किये हैं, प्रीवेसर पेपर ने, उसी हिसाब से पढ़ेंगे, तो बहुत अच्छा लगेगा, लगेगा एक एक चीज हमारा कंप्लीट हो रहा है, सामने प्रीवेसर पेपर को दीजिए, पहले जितना भी पहले का जो भी पेपर है, उसको बना जाएए, उस हिसाब से सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए और तक तयारी कीजिए, ठीक है, समय मिलते ही हैं, हम हड़ी सब्जेक्ट वाइज एक एक चीज हम देते जाएंगे, अभी जल्दी आजाएगा, उमीद तो नहीं था, I hope उस दिन हो ही जाए, क्योंकि अब तो नहीं लगता कि COVID के नाते कैंसिल होगा या कुछ ही और है, अब सब कुछ ठीक है लगबग, तो कैंसिल होना तो पॉसिबल नहीं है, समय कम है, कर लीजे, रहा सवाल हम करते हैं कि NCRT चाहिए और उसको बस पढ़ जाएगे, उससे बेसिक नौलिज हो जाएगा आपका, उस दरा ना पढ़ी सकते हैं, है न, कुल मिला के कितने किताब होंगे, लगभग, लगभग 30 तो होंगे ही, ठीक है, लेकिन 4 गंटा से 5 गंटा में एक किताब खतम हो जाता है, अगर 6-7 क किताब देखा जाए तो 2-5 गंटा, और 8-9-10 का किताब ले लेगा 5-6 गंटा, ठीक है, तो 27 किताब, एक महीना, अपरेल में एक्जाम है, अगर नहीं पढ़ने का मन है, तो कोई भी बात नहीं है, तो अभी 8 क्लास से लेके थोड़ा देख लीजिए, एक 8 का, एक 12 का, यह बहुत अची किताबे हैं, NCRT में, क्लास से 8 की किताब और 12 की किताब, नहीं तो घटना चक्र से सारे कोशन को याद कीजिए, और आरे सगरवाल से तो आप मैत बना ही रहे होंगे, प्रिवेसर में देख लीजिएगा कि कौन-कौन चेप्टर से कोशन पूछे गये हैं, उस चेप्टर को पहले किलियर कीजिए, उसके बाद नए चेप्टर को एड कीजिएगा, ठीक है, बस अब बस तैयारी में लग जाहिए, डेट दे चुका है, ज्यादा दिन बिल्कुल नहीं है, कितना दिन रहा, मात्र, माली जी तो दो महीना भी नहीं पूरा गहेंगे, बस, जाहिए.